नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari मीडिया। आज हम बात करेंगे बॉलीवुड की दो दिग्गज मूवीज के बारे में। yami gautam की फिल्म आर्टिकल 370 आखिरकार शुक्रवार 23 फरवरी को सिनेमाघर में रिलीज हो गई। इसे फैंस को भारी प्यार भी मिल रहा है। अब खबर है कि फिल्म ने 10 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई कर ली है। दूसरे दिन भारतीय बॉक्स ऑफिस पर फिल्म ने 7.5 करोड़ रुपए की कमाई की। फिल्म ने अपने ओपनिंग डे पर 5.9 रुपए की कमाई की। फिल्म ने अपने ओपनिंग डे पर 5.9 करोड़ रुपए की कमाई की। दूसरी तरफ yami gautam की फिल्म को टक्कर दे रही vidhutjamwal की फिल्म क्रैक, लेकिन सबसे ज्यादा बेहतर कौन है इसे जानना भी मुश्किल है। सैनिक डॉट कॉम की एक रिपोर्ट के मुताबिक आर्टिकल 370 की बॉक्स ऑफिस सेल में 27.12% की बढ़ोतरी भी दिखी गई है। फिल्म ने सबसे ज्यादा कलेक्शन चेन्नई में किया है, उसके बाद पुणे, बैंगलोर और मुंबई के स्थान रहा है। कुल मिलाकर इसका कलेक्शन 13.56 करोड़ रुपए हो गया। आदित्य धर की आर्टिकल 370 सच्ची घटनाओं पर आधारित है। ये फिल्म दर्शकों को राजनीतिक साजिश, राष्ट्रीय सुरक्षा और धड़कने बनाने वाले एक्शन सीनों से भरपूर है। यामी के अलावा फिल्म में प्रिया मणि, अरुण गोविल और वैभव भी हैं। इसी बीच क्रैक के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में ज्यादा मंदी दिखाई दे रही है। इससे पता चल रहा है कि दूसरे दिन भी क्रैक के कलेक्शन में ज्यादा मंदी दिखाई दी गई। इसकी संख्या में 35.2% की गिरावट भी नजर आई है। 24 फरवरी को ये फिल्म ने 11.27% की ऑक्यूपेंसी भी दर्ज की। आदित्य दत्ता के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म में नोरा फतेही, एमी जैक्सन और इसके साथ ही मेन लीड में नजर आएंगे आपको विद्युत रामपाल भी और विलन के रोल में नजर आएंगे अर्जुन रामपाल। इसके साथ ही production house action hero films की बनी एक्शन फिल्म में अर्जुन रामपाल को विलन के रूप में देखा गया। इसके साथ ही 45 करोड़ रुपए के बजट में बनी एक्शन थ्रिलर 23 फरवरी को रिलीज हुई थी। इसी बीच yami gautam की फिल्म आर्टिकल 370 से कड़ी टक्कर का सामना भी करना पड़ रहा है क्रैक को, जबकि बॉक्स ऑफिस पर झंडे लहरा रही आर्टिकल 370। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari मीडिया के साथ। धन्यवाद।